नमस्कार, स्वागत है आपका Tarkash में। मैं हूं Amrita Rai और आज Tarkash में हमारे साथ हैं सीपीएम के महासचिव Sitaram Yechury. संविधान दिवस के मौके पर Sitaram Yechury की संसद में गंभीर चिंताएं देखने को मिली, खास तौर से संविधान दिवस की प्रासंगिकता को लेकर, लोकतांत्रिक मूल्यों को लेकर, दलितों किसानों की चिंता को लेकर और इससे भी बड़ा सवाल असहिष्णुता को लेकर। तो सीधे उनसे सवाल करते हैं, अ, येचुरी साहब, संविधान संवाद के जरिए क्या निकला?
हमारे हिसाब से अभी जो वो बहस ख़त्म हुई, तीन दिन लंबा rajya sabha में पचास से ज़्यादा एमपी भाग लिए और बाद में एक घंटे का प्रवचन सुनने को मिला और प्रधानमंत्री महोदय सब कुछ कहे कि एकता, अखंडता, ममता, समता और ये सब बातें सुने और कई सारे दुनिया के मशहूर लेखकों को कोट किया उन्होंने, कोट किया।
हम्म, कई सारे लेखकों को कोट किया।
अगर पहले ही हमसे मांग लेते तो हम भी कुछ और दे देते उनको। लेकिन अब सवाल ये है कि जो उन्होंने जो जवाब दिया उसका कोई जुड़ाव नहीं है जो सवाल हम कई सारे सांसद उठाए।
हम्म, हम्म।
एक वहाँ पर डिस्कनेक्ट है एक, दूसरा जो और गंभीर डिस्कनेक्ट है कि आज ज़मीन पर क्या हालत है, वहाँ पे जो हो रहा है, ये जो intolerance जो बढ़ते जा रही है, और ये हम समझते हैं सिर्फ intolerance ही नहीं है, इसके पीछे एक बहुत बड़ा एक, एक किस्म की आतंक फैलाने की बात जो हमारे समाज के अंदर जो चल रही है आज सांप्रदायिक भावनाओं को लेकर, उसके बारे में भी कोई, कोई मतलब उन सवाल जो उठे हैं ज़मीन पे उसका भी कोई जवाब नहीं मिला।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब इ-, इससे हमें एक बहुत ही, अ, मतलब एक ऐसी सवाल पैदा हो रही है कि क्या ये सरकार मतलब इन सभी सवालों से दूर रहना चाहती है या चिंता नहीं है उनको, या दूसरी ओर से ये जो चल रहा है ज़मीन पर ये चलते रहे, इसको जो है एक किस्म का सरकार इसके बारे में कुछ ना बोले, वो अपने आप में एक प्रोत्साहन है।
तो आप, आप ये कह रहे हैं कि संविधान दिवस पर भले ही तीन दिन की rajya sabha में चर्चा हुई, लेकिन उसके हासिल कुछ नहीं रहे, और आप ये सवाल उठा रहे हैं कि सरकार की गंभीरता जमीन पर देखने को नहीं मिल रही है
और ज़मीन पर जो सवालें हैं लोगों के अंदर, जो, जो, जो चिंता है और जो, जो वो खुद अनुभव कर रहे हैं, उसके बारे में कोई चिंता इस तरफ से या प्रधानमंत्री की तरफ से, सरकार की तरफ से कोई प्रकट नहीं हुई।
हम्म, चिंता है, लेकिन आपने कहा पचास से ज़्यादा सांसदों ने rajya sabha के अंदर इस पर अपनी अपनी चिंताएं जताई, आप लोगों ने लेफ्ट की तरफ से भी अपनी चिंता जताई, लेकिन इस चिंता से आगे क्या, क्या कोई सस्टेन कैंपेन होगा?
बिल्कुल बिल्कुल एक तरह से कैंपेन होगा, लेकिन उससे पहले बात आप समझिए, हमारी चिंता जत-, ज-, जताने का एक बहुत बड़ा मकसद ये था कि सरकार से कुछ ठोस रूप से कुछ आश्वासन पाए हैं।
हम्म, हम्म,
अब सवाल ये था कि एक सौ पच्चीसवीं सालगिरह बाबा साहेब अंबेडकर, अंबेडकर जी का एक सामाजिक न्याय के बारे में एक व्यू था, ज़्यादातर वो व्यू जो है संविधान में आ चुका है।
हम्म, हम्म।
अब उसको आगे ले जाने के लिए आज की वास्तविक परिस्थितियों में क्या आपको किस तरीके के नए कानून बनाने की ज़रूरत है,
हम्म। आपने दलितों के दस नए कानून बनाने के बारे में भी पहल करने की बात कही।
बारे में क्या, क्या हम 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 ये उम्मीद कर रहे थे सरकार को, बल्कि हमने लिखा दो महीने आगे कि ये ये अवस, इस अवसर पर आप जो है तैयार होकर आइएगा, नए कानूनों के लेकर आइएगा।
हम्म। हम्म।
तो हम चाह रहे थे एक स्पेशल सेशन हो, दो दिन अलग से रखें आप, लेकिन वो नहीं हुआ, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन इन दो दिनों में या तीन दिनों में सरकार ले आती कुछ प्रस्ताव, वो नहीं हुआ।
हम्म
दूसरी ओर से जो आज चिंता जो जता रहे, क्या मांग रहे थे हम, डेढ़ साल हो गए। मैं खुद संसद में खड़े होकर प्रधानमंत्री जी से एकदम ऐसे जैसे आमने सामने आप है, जो हमारे सीट भी ऐसी है, मतलब हम तो उनको देखते रहते सामने सामने, तो हमने उनसे कहा कि एक बार तो आश्वासन दीजिए प्रधानमंत्री महोदय, कि संसद में दीजिए आश्वासन, देश की जनता तक पहुंचे कि आपकी सरकार कानून के बारे में प्रतिबद्ध है।
हम्म। हम्म।
जो इस तरीके के भाषण देते हैं एक तनाव पैदा करने वाले, एक हेट्रेड की जो एकदम जो जो भाषणें जो होती है उसके खिलाफ कार्रवाई के लिए कानून है हमारे पास, उसको लागू करेंगे, ये आश्वासन दीजिए।
हम्म।
वो आज तक नहीं आया, आज भी नहीं आया।
हम्म।
अब ये बड़ी अफसोस की बात है। इससे लगता क्या है कि जो ये कानून का उल्लंघन कर रहे हैं उनको खुला लाइसेंस है, वो जो कर रहे हैं वो करने दें उनको, हम जो प्रवचन देना है हम वो देते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
अब ये खतरनाक बात है।
जी, तो एक तरफ आप ये कह रहे हैं कि जो लोग असहिष्णुता फैला रहे हैं या जो लोग इसके खिलाफ बयान दे रहे हैं उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ आप ये भी कह रहे हैं कि कुछ नए प्रस्ताव भी ले आ सकती थी सरकार जो नहीं ले आ पाई।
बिल्कुल
एक प्रस्ताव जो मैंने सुना वो ये था कि छत्तीसगढ़ में केरल की भाषा पढ़ाई जाए।
बिल्कुल
इस तरह के प्रस्तावों से कुछ हासिल होने वाला है?
बिल्कुल नहीं, ये तो टोकनिज्म है और इस तरीके की बात ये नई नहीं है, बहुत पहले हो चुके हैं ये सब।
हम्म।
हरियाणा में मेरी मातृभाषा तेलुगु सिखाई जाती थी, तो क्या तेलुगु की आंध्रा की संस्कृति वहाँ पे लोगों को पता है भाई, बताइए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
हाँ, या अब उसके आधार पर हुआ क्या है? ये सिर्फ एक टोकनिज्म था कि हम ये जो है यहाँ पे दिखाएंगे। प्रधानमंत्री एक और अजीब बात कहेगी कि दोनों संसद के सदनों में उन्होंने कहा कि एथिक्स कमेटी बननी चाहिए।
हम्म।
अरे एथिक्स कमेटी तो पहले से है और पिछले दस साल से मैं मेंबर हूँ, और एथिक्स कमेटी में मेंबर इसलिए नहीं होते क्योंकि आपके पार्टी की संख्या है, वो चेयरमैन महोदय या अध्यक्ष जो है वो वो तय करते हैं किसको रहना है।
ऑलरेडी है, ऑलरेडी है। हम्म। हम्म।
अब करण सिंह जैसे हमारे मतलब उसके चेयरमैन हैं। अब ये कमेटियां काम कर रहे हैं सदियों से। अब प्रधानमंत्री कहते हैं कि ये कमेटी बनना चाहिए। अब इसी से कह रहा हूँ ना, ये जो डिस्कनेक्ट है, मतलब एक तरह की अजीब सी जुड़ाव है।
लेकिन उनका डिस्कनेक्ट है, आपकी चिंता है। मैं ये जानना चाहती हूँ कि इन चिंताओं को आपने संसद के अंदर तो जता दिया, लेकिन ये चिंताएं संसद में बहस के आगे कहाँ जाएंगी? क्योंकि इससे तो जनता को कोई समाधान नहीं मिला।
बिल्कुल
जनता को समाधान देने के लिए आप लोग क्या करेंगे?
जनता के बीच में जा रहे हैं, उनसे लामबंद कर रहे हैं, उनका विरोध विरोध के की भावनाओं को जता रहे हैं आज से लेकर। और ये शुरुआत तो हुआ parliament के अंदर भी, पूरे वामपंथी सांसद जो है आज वहाँ पर विरोधी प्रदर्शन किए थे। आज से लेकर 6 दिसंबर बाबरी मस्जिद जिस दिन ध्वस्त हुआ था या किया गया था, उस दिन तक ये पूरा हफ्ता पूरे देश भर में छः वामपंथी पार्टियों की तरफ से जनता के बीच में जाकर ये आज जो हो रहा है उसके विरोध में ये जन आक्रोश को लामबंद करके उसको, उस आवाज़ को भी इस सरकार तक सुनाने के लिए ये अभियान शुरू हुआ है आज।
हम्म। हम्म, हम्म। लेकिन क्या आपको नहीं लगता है कि वाजपेयी सरकार में लेफ्ट की एक मजबूत आवाज़ थी, वो विपक्ष की आवाज़ की एक धुरी हुआ करती थी लेफ्ट, जब वाजपेयी की सरकार थी, और आज उसकी हैसियत ऐसी हो गई है कि आप खुद महासचिव होते हुए कह रहे हैं कि हमारी आवाज़ की कोई वैल्यू नहीं है।
नहीं, ये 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 इस वजह से नहीं कि क्योंकि हम कमज़ोर पड़ गए। अब देखिए, एक एक हमने प्रस्ताव जो लाए थे पहला सत्र में, ये 2014 के चुनाव होने के बाद, ये कभी नहीं होता है कि राष्ट्रपति जी का जो भाषण जो होती है उसके ऊपर अमेंडमेंट ले आया जाए, ये कभी अक्सर होता नहीं मतलब। लेकिन वो अमेंडमेंट मूव किया हमने, पूरा विपक्ष ने समर्थन किया और उसको वो वो, वो अमेंडमेंट पारित हुआ rajya sabha के अंदर।
हम्म। हम्म।
और वो पहला धक्का तो इस सरकार को लगा। आवाज़ सुनती नहीं है सरकार तो सुनाना जानते जा, हमें जा, कैसे सुनवाना है वो भी जानते हैं, वो भी करेंगे।
हम्म।
लेकिन सवाल ये है कि इतनी सरकार जो है अनरिस्पॉन्सिव रहे, यानी वो वो I mean जो हो रहा है देश में उसके साथ उसकी कोई चिंता अभी तक प्रकट ना हो।
हम्म। असहिष्णुता पर राइटर्स भी चिंता जता रहे हैं, लेखक भी चिंता जता रहे हैं, तमाम और जो समाज के बुद्धिजीवी वर्ग है वो चिंता जता रहा है। और इसके साथ साथ प्रेसिडेंट का I think चौथी या पांचवी बार इस तरह का स्टेटमेंट आया है जिसमें वो कह रहे हैं कि जो स्वच्छता है उससे ज़्यादा मन की सफाई पर ध्यान देने की ज़रूरत है। क्या कहेंगे आप?
नहीं, बहुत बहुत गंभीर और अहम बात फिर से हमारे महामहिम राष्ट्रपति जी ने कहा, और ये गुजरात में कहा, और यही हम समझते हैं उसका भी एक एक गंभीर सिग्निफिकेंस है।
हम्म। सिग्निफिकेंस है।
और जो बात उन्होंने कही, आखिरकार देखिए राष्ट्रपति होते हैं हमारे संरक्षक इस संविधान के, पूरे संविधान के ऊपर चर्चा चल रहा है।
हम्म।
और जो बात हम हमारे जैसे सांसद और जो लोग सब उठा रहे थे उसका जवाब जो नहीं मिला, जो मैं बता रहा था, लेकिन राष्ट्रपति महोदय से तो वो संकेत मिल रहे हैं कि ये गंभीर सवाल है जिसके बारे में चिंता है और उसके बारे में सरकार को कुछ कार्रवाई करनी है।
इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि राष्ट्रपति की चार पांच बार की चिंताओं के बावजूद ऐसा लगता नहीं है कि कोई काम हुआ और इसलिए उनको बार-बार ये याद दिलाना पड़ रहा है।
नेचुरली मन ये तो वरना राष्ट्रपति क्यों बोलेंगे इतने बार? और और सवाल ये है कि आज भी मतलब ये ये प्रधानमंत्री जी की जो ये जवाब जो था, जवाब के नाम पर जो भी था, वो सुनने से पहले बोले राष्ट्रपति।
जी।
अब सुनने के बाद चिंताएं और बढ़ेगी निश्चित रूप से। और और यही है समस्या आज देश के सामने।
हालांकि प्रधानमंत्री जी ने पहले कह, कहा है कि राष्ट्रपति जो कह रहे हैं उससे बड़ा पथ प्रदर्शक कुछ हो नहीं सकता है, उसको देश को स्वीकार करना चाहिए, मानना चाहिए।
बिहार बिहार के चुनाव के दौरान का है, जब ये असहिष्णुता शीलता को लेकर वहाँ पर एक किस्म का जो हुआ है आखिर में एक बंटवारा जो समाज को करना चाहते थे, उसके खिलाफ जो आवाज़ें वहाँ पे उठ रही है उसके समाधान में वो खुद कुछ नहीं कहे प्रधानमंत्री, लेकिन कह दिया कि राष्ट्रपति जी ने बिल्कुल सही कहा।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन वो क्या करेंगे, सवा, आखिर सवाल तो सरकार क्या करेगी ना भाई, वो करेंगे क्या?
हम्म।
आज तक आज तक इस अठारह महीनों में कोई संकेत नहीं।
क्या आप लोग कोई इस तरह का प्लान कर रहे हैं कि विपक्ष की धुरी आप लोग बन सकें, लेफ्ट कोई इस तरह की प्लानिंग कर रही है?
देखिए, धुरी धुरी बनने की इच्छा प्रकट करने से कोई बनता नहीं।
हम्म।
ताकत बेशक हमारी कमज़ोर हुई है वाजपेयी साहब के ज़माने से लेकर आज तक, लेकिन हाँ बिल्कुल बिल्कुल करते हैं।
हम्म। आप एक्सेप्ट करते हैं?
ये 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 हमारी चिंता है और इसके बारे में इसको दुरुस्त करने के लिए बहुत कुछ कदम उठा रहे हैं और ये सब अलग अलग विषय हो गया।
हम्म।
लेकिन ये ये सब एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं, हम इसके इसको दुरुस्त कर रहे हैं और होगा वो।
हम्म।
लेकिन उसके बावजूद देखिए, वज़न जो होता है किसी भी आर्ग्यूमेंट में सिर्फ संख्या से नहीं होती, वो होता है आपकी जो तथ्य आप पेश कर रहे हो।
हम्म।
इस बार भी जो तथ्य जो पेश किए हैं, बेशक हमारी संख्या वाजपेयी ज़माने के साहब के ज़माने से कम है अब, लेकिन उसको गंभीरता से सुना सदन ने, और सुना ही नहीं, उसके ऊपर हम हम हमारी समझ ये है कि आने वाले दिनों में बहुत कुछ सदन में आपको नज़र आएगा कि किस तरीके से उसका स्वरूप होगा।
हम्म। येचुरी जी, अभी रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद लौटेंगे तो कुछ और मुद्दों पर करेंगे चर्चा, बने रहिए हमारे साथ।
सदन में आने वाले दिनों में एक महत्वपूर्ण बिल आने जा रहा है, GST, goods and services tax bill, जिसको लेकर कांग्रेस का एक अपना रुख है और उसकी तीन जो महत्वपूर्ण मांगे हैं जिस पर वो अब भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि कई और छोटे दल जो हैं वो तैयार हो गए हैं GST बिल को पास कराने को लेकर। आप लोगों का रुख क्या है? आप लोग क्या कांग्रेस के साथ जाएंगे या आपका कोई अलग व्यू है?
हम, हमारा रुख अपना है और ये पहली बार नहीं है। मतलब GST बिल के बारे में हमने पहले दिन से कहा था, हमारा इसके ऊपर एक बहुत बड़ी आपत्ति है, जिस वजह से हम कहेंगे कि उस समस्या का हल ना करें तो विरोध होगा ही।
हम्म।
सेलेक्ट कमेटी में हमने हमारा नोट ऑफ डिसेंट दिया और वो सवाल क्या है, ये आपत्ति क्या है?
हम्म। आपत्ति क्या है?
अब, अब, अब आप, अब आप समझने की कोशिश करिए, बहुत बहुत गंभीर बात है ये कि आज की जो हालत है अपने देश में, हमारे संविधान के चलते हुए भी जो संघवाद है और उस संघवाद के चलते हुए जो राष्ट्र सरकारों के जो अधिकार है, राष्ट्रों के अधिकार है, उन अधिकारों में से अब वो आर्थिक क्षेत्र में राष्ट्र अपने लिए जो अपने कामकाज के लिए, अपनी प्रायोरिटी के लिए जो साधन उठाना चाहती है जनता से, उसके लिए एक ही माध्यम था उनके हाथ में, स्टेट का सेल्स टैक्स। अब उसको बहुत हद तक आपने ऑलरेडी उसको जो है कम कमज़ोर किया, ये वैट जब से आई। अब GST आने के बाद ये अधिकार पूरा स्टेट जो है इस अधिकार से पूरा वंचित हो जाएगा।
हम्म। लेकिन सरकार ये कहती है कि सर्विस टैक्स में तो हम उसको हिस्सा दे रहे हैं।
उन क्या कितना दे रहे हैं यहाँ पर? सवाल यहाँ पर फिर आगे ही मतलब रकम की बात ना, अगर हम चाहते कई सारे स्टेट, और हमारा ये अनुभव है चौंतीस साल पैंतीस साल जो बंगाल में हमारी सरकार रही, जो भी आप करना चाहते हो उसके लिए आपके पास साधन नहीं है, भीख मांगने जाना पड़ता है केंद्र के पास। और यही भीख मांगने वाली बात जो केंद्र के पास जा रहे हैं आप, उसी के चलते हुए कई सारे राजनीतिक समझौताएं भी हो जाते। मतलब दो हथियार है सर केंद्र सरकार के पास, एक कि कितना राशि स्टेटों के मिलेगा, या दूसरा, खैर वो तो है ही है आपके पास जो सी बी आई या आई बी मतलब जो एजेंसी है, खैर उस बात को छोड़िएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
पहले अपने पास एक प्लानिंग कमीशन हुआ करती थी जहाँ पर स्टेट्स जो है जाकर अपनी शिकायतें दर्ज करते थे।
हाँ।
अब वो प्लानिंग कमीशन नहीं है।
तो आप लोग चाहते क्या हैं फिर?
ये धोखा है ना भाई।
GST में आप लोग क्या चाहते हैं? इसे पास कराने में आप लोग का सहयोग होगा या शर्तें होंगी और शर्तों के साथ आप पास कराएंगे?
हमारा शर्त ये होगा, ये बताइए, ये अधिकार राज्यों का वंचित कर रहे हो आप, इसके मुकाबले में इसका विकल्प क्या बताइए केंद्र सरकार।
हम्म। हम्म।
केंद्र सरकार कहती है एक साल के लिए उनको घाटा होगा, हम उसको पूरा करेंगे।
पाँच साल की बात कर रही है।
हाँ, अब अब वो बढ़ाते बढ़ाते अब पाँच साल तक पहुंची, लेकिन पाँच साल तक वही उसी प्रोपोर्शन में नहीं होगा, वो प्रोपोर्शन घटता जाएगा, घटता जाएगा।
हम्म। घटता जाएगा।
तो अब ये जो कर रहे हो आप, एक मौलिक परिवर्तन होगा ना व्यवस्था में।
हम्म।
अब वो पाँच साल से आगे भी चलेगा, उसके बाद क्या करेगी भाई राज्य सरकार है?
हम्म।
अब पूर्वोत्तर की राज्य सरकार आठ नहीं, आप अब ये समझ लीजिए, बड़ी गंभीर बात है, पूर्वोत्तर की राज्य सरकार है, दस प्रतिशत आपने कहा कि कानून बनाया, संविधान को बदला, दस प्रतिशत आपने कहा कि जितना भी आपके विकास के लिए खर्चा होगा वो दस प्रतिशत जाएगा नॉर्थ ईस्ट के लिए।
तो फिर आप जिस तरह की हम्म।
डोनर करके आपने एक और संस्था बना दी, एक अलग से मंत्रालय बना दिया, एक सचिव बैठता है आईएएस ऑफिसर।
हम्म। हम्म।
अब ये सब किया आपने, अब करने के बाद अब इन सरकारों को कैसे ये ये रकम मिलेगा? अब देखिए ये सब बहुत ही अब और छोटे राज्यों के लिए ये एक जिंदा
नहीं, ये चिंताएँ जायज़ हैं और छोटे राज्यों की चिंताएँ जायज़ इसलिए मैं कह सकती हूँ इस वक्त क्योंकि जब मोदी जी चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे गुजरात के, तो चिंताएँ उनकी तरफ से भी आई थी GST को लेकर।
छह साल, छह साल, अब याद रखिए, वामपंथी सरकार, वामपंथी पार्टी होने के बावजूद हमारे वित्त मंत्री जो बंगाल के थे वो थे चेयरमैन, वो स्टेट्स की
जी। हाँ। हाँ। असीम दास गुप्ता।
एम्पावर्ड फाइनेंस मिनिस्टर्स के, उन्होंने जो सिफारिश दी कि ये अगर वंचित कर रहे हो इस अधिकार से, इसका एक वैकल्पिक, कई सारे प्रपोजल्स आए, केंद्र सरकार को चुन के बताना था, आज तक नहीं बताई।
जी। हम्म। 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 हम्म।
हम ये सरकार जब से आई, मोदी साहब जब से प्रधानमंत्री बने, हमने सिर्फ एक ही सवाल पूछा कि राज्य सरकार से आपने सलाह मशवरा किया, उनका राय क्या है और उसके आधार पर क्या है ये प्लान।
हम्म। हम्म।
अभी तक कोई जवाब नहीं।
वो तो कहते हैं एम्पावर्ड एम्पावर्ड कमेटी में राज्य सरकारों के वित्त मंत्रियों की तमाम जो सहमति है वो सामने आ चुकी है।
वो तो आठ साल हो गए, वो पुरानी बात।
हाँ।
अब जो है राज्य सरकार ऐसी है जो उसका विरोध कर रहे हैं, क्या उनके साथ आपकी बातचीत क्या हुई?
तो फाइनली मैं ये जानना चाहती हूँ कि तो फिर आप किस तरफ खड़े होंगे? GST के पक्ष में खड़े होंगे या विरोध में खड़े होंगे? कांग्रेस के साथ खड़े होंगे या तमाम और दूसरे छोटे दलों के साथ खड़े होंगे या सरकार के साथ होंगे?
सुनिए, किसके साथ या किसके खिलाफ, पहले कानून तो बताइए आप, क्या है GST है क्या?
लोकसभा में पास हो चुका है तो आपको कानून के बारे में तो पता ही होगा।
नहीं, वो, वो उसे उसी को हमने कहा कि लोकसभा में जो पास हुआ वो गलत हुआ, हमने लोकसभा में विरोध किया,
हाँ। आपके सेलेक्ट कमेटी में डिसेंट नोट भी आ गया।
नोट विरोध भी दिया और लोकसभा में विरोध भी किया।
हाँ। हम्म।
हम जो कह रहे हैं कि क्या है वो जानवर जो GST आप जो कह रहे हो, वो उसका स्वरूप क्या है?
हम्म।
वो हाथी है, बिल्ली है, वो शेर है, वो है क्या?
हम्म। मतलब वो चूहा है कि शेर है, उसका स्वरूप आप जानना चाहते हैं और इसके बाद फिर अपनी सहमति असहमति जताएँगे।
तो बस जब तब तब करें
अब आने वाले दिनों में केरल में, पश्चिम बंगाल में, असम में चुनाव होने जा रहे हैं।
बिल्कुल। अब केरल के अंदर अभी जो सेमीफाइनल हुए उसके अंदर वामपंथियों का इतना भारी भारी जीत जो हुआ, उससे कई लोग आश्चर्य हैं। हम भी मतलब इतना अनुमान नहीं किए थे कि इतनी तादाद में जीतेंगे, लेकिन वो जीत हुई।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये साफ है कि लोग किस तरफ जो सोच रहे। बिहार में हाँ, अब आप देखिए, अब बिहार हमारी बात जो है, हम भी तो, हमारी प्राथमिक नारा क्या था, भाजपा को और सांप्रदायिकता को हराओ, वो हुआ कई सारे जगहों पर।
बिहार में क्या हुआ? हम्म।
और जहाँ पर वामपंथियों की भी ताकत एक से तीन बढ़ी। अब ये देखिए, अगर आंकड़ा, अगर देखिए आंख
लेकिन ये अब वामपंथियों की ताकत एक से तीन बढ़ाने की बात कर रहे हैं, लेकिन एक वक्त में उनको तेरह चौदह सीटें हुआ करती थी, अब तीन पे आ गए हैं। ये अलग बात है कि 2010 में एक भी सीट नहीं आई थी।
तेरा क्यों छब्बीस, नहीं नहीं छब्बीस छब्बीस हुआ करती थी। हाँ, मतलब वो, वो अलग बात है, मतलब वो तो मानता हूँ भाई कमज़ोर तो हुए, लेकिन वो उल्टा हो रहा है उसका ग्राफ।
हाँ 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 हाँ।
हाँ, जो एक से शून्य होने की जगह अब तीन तक तो पहुँचे।
हम्म हम्म हम्म। लेकिन आपकी तो एक भी सीट नहीं आई, आपकी तो एक भी सीट नहीं आ सकी।
हाँ, आगे किसमें नहीं, हमारी नहीं आई, लेकिन आएगी। वामपंथी एकता की जब बात होती है, इकट्ठा मिलकर जब लड़ते, सही बात है।
हाँ।
माले की सीट आए, उन्होंने तीन जीता, बहुत बड़ी उपलब्धि है।
हम्म हम्म।
और, और वो उसको आगे ले जाने का काम है, उसलिए वामपंथी एकता को मजबूत करते हुए, अब देखिए इतना बड़ा जो नहीं, इतना, इतना बड़ा स्ट्राइक हुआ है देश में दो सितंबर को।
तो ये वाम जी। हम्म।
अब, अब, अब जनता के सामने और आपके चैनलों के सामने ये तो मामूली मसला हो जाता है, मतलब ये तो चलिए ट्रेड यूनियन है तो स्ट्राइक तो करेंगे ही।
लेकिन क्या आपको नहीं लगता है कि जो हमारा राजनीतिक स्ट्रक्चर है जिसमें चुनाव जीतना एक महत्वपूर्ण एलिमेंट है, बिना चुनाव जीते आप जो है इस तरह की जो बड़े बदलाव हैं जो हमारे समाज में और देश में ज़रूरी हैं वो नहीं हो सकते हैं, और वहाँ पर कहीं ना कहीं आप लोग कमज़ोर हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। लेकिन इस व्यवस्था को आप या, याद करिए, एक बुनियादी बात, कई सारे आपको जो है रिफॉर्म लाने की ज़रूरत है आपकी चुनावी व्यवस्था और स्ट्रक्चर में, लेकिन एक चीज़ याद रखिए, आज बताइए केंद्र सरकार आज तक ये पैंसठ साल आपकी रिपब्लिक जो बना रहे हो, आज तक कोई केंद्र सरकार है जो पचास फीसदी से ज़्यादा जो लोग वोट डाले हैं उनके पचास फीसदी से ज़्यादा वोट लेकर सरकार बनाई? अब यही सरकार लो आज की, हाँ यही सरकार लो आपकी थर्टी वन परसेंट, क्या ये डेमोक्रेसी है?
थर्टी वन परसेंट।
रूल ऑफ द मेजोरिटी,
लेकिन हमारे यहाँ व्यवस्था यही है।
वही उसको बदलना है ना, उसको बदलना है, वही हमारी प्रयास है, इस व्यवस्था को बदलिए। इकतीस परसेंट से
लेकिन तब तक तो बहुत लंबा अरसा लग जाएगा। लेकिन उस उसके बीच में आप लोग क्या प्रयास कर रहे हैं?
कुछ
मतलब आ, आने वाले दिनों में पश्चिम बंगाल, असम, केरल में चुनाव है।
देखिए आने वाले दिन
आप केरल के रिजल्ट से बहुत उत्साहित हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल में क्या तैयारी कर रहे हैं?
देखिए पश्चिम बंगाल में चुनाव, वही चुनाव अगर सही ढंग से कराओगे तो हम जीतेंगे। आज चुनाव नहीं, वहाँ पे हिंसा होती, वहाँ पे लोग वोट डालने की जगह डालने नहीं दिया जाता है, और जहाँ पर लोग आते हैं वोट डालने उनके ऊपर हमले होते हैं।
हम्म। हम्म।
अब इस व्यवस्था को दुरुस्त किए बिना वहाँ पर जनतंत्र का कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
अब वो एक बार बंगाल के लोगों ने बहादुरी से लड़ा था, पचास साल हो गए तो चालीस साल हो गए, अब फिर वो नौबत आ रही है उस तरीके से बिना लड़े वहाँ पर पुनर्स्थापना जनतंत्र का होगा नहीं। हम लड़ रहे हैं, हमारे पाँच सौ से ज़्यादा हमारे कार्यकर्ता ऑलरेडी मारे गए हैं, लेकिन हम अभी भी लड़ रहे हैं, अभी भी हिंसा के मतलब हमारे ऊपर बढ़ता जा रहा है, लड़ेंगे हम।
तो क्या आप ये सोचते हैं कि वाम एकता के जरिए लड़ेंगे या अकेले जाकर लड़ेंगे वहाँ?
और बदलाव आएगी।
क्योंकि आपने वाम एकता जिस तरह से बिहार में बनाई, आप खुश हो रहे हैं और गर्व कर रहे हैं कि कम से कम आपकी तीन सीटें आई।
यही हम एकता एकता नहीं नहीं, वा, वामपंथी एकता के साथ, एकता के साथ। तो बंगाल में वो वामपंथी एकता और मजबूत हुई है और एकता के साथ लड़ेंगे।
हाँ।
और हम चाहते हैं कि ज़्यादा हिंसा के साथ ना हो, जनतंत्र को बरकरार रखने के लिए हम लड़कर वामपंथी वापस ज़रूर एक ऐसी पोजीशन में आएंगे कि जैसे पहले था, बिना उनकी राय लिए हुए देश की राजनीति और सरकार नहीं चल पाएगी।
हम्म, तो ये आपने, आप ये चाहते हैं कि लेफ्ट की हैसियत न सिर्फ राज्य में बल्कि देश में भी बढ़ाई जाए और इसके लिए आप लोग प्रयासरत हैं।
वो पोजीशन फिर वापस आ रहा है।
हमारी बहुत बहुत शुभकामना आपको, बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Thank you.
तो ये था Tarkash.
Thank you.